Hello guys, welcome back to my channel masala queen. तो आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट खिचड़ी। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। आप ये देख रहे हैं कि फॉर्चून की खिचड़ी है। ये कई प्रकार की मिलती है और इसका कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं रहता है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का है सिर्फ, और डिस्काउंट भी कभी-कभी तो ऑफ़र भी रहता है तो कम में हो जाता है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको बनाने का प्रोसेस भी दिया हुआ है, लिखा हुआ है कैसे आप बना सकते हैं। और इसमें बहुत सारे दाल और अच्छी अच्छी चीज़ें डाली हुई है, कोई भी मेहनत नहीं है। और ये मैं अभी मैं तो मंगाई हूँ, ये खिचड़ी जो है ये बंगाली वाली है, और भी तरह की खिचड़ी मिलती है, जो भी पसंद हो आप मंगा सकते हैं। और मैं आपको ये दिखा दे रही हूँ कि ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसे पैक किया गया है। और इसमें आप देख रहे हैं कि हर तरह का दाल चावल और फिर सारे कुछ, आपको कुछ डालना ही नहीं है, सारे कुछ मिक्स है। और इसके साथ मसाला भी आता है, तो मसाला भी हमें अलग से नहीं देना, हमें कुछ करना ही नहीं है, बस सिर्फ पानी ये सब डालने के बाद पानी डालना है, बस बन जाएगा। ये बहुत ही आसान तरीका है बनाने का और खिचड़ी भी काफ़ी टेस्टी बनती है। तो गाइस देखिए मैं मसाला को भी कट कर ली हूँ, आपको दिखा देती हूँ। देखिए मसाले में भी सारे तरह के मसाले डाले हुए हैं, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो देखते हैं कि कैसा लगता है खाने में। तो मैं आज इसे ही बनाने वाली हूँ। तो गाइस देखिए मसाला कितनी अच्छे तरीके से दिख रही है, बहुत अच्छा है। और जो खिचड़ी का चावल सब भी है ना, वो भी बहुत अच्छा है। तो गाइस इसे बनाने के लिए इससे पहले हम कुकर को गैस पे रख देंगे और उसे गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद या तो आप घी डाल दीजिए उसमें, या फिर आपके पास रिफाइन ऑयल हो वो डाल दें। तो मैंने इसमें ऑयल को डाल दिया है। अब इसे हल्का सा गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद जो हमारा चावल है, जो खिचड़ी का चावल पैकेट में था जो आया है, उसे हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो गाइस देखिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इसे धुलने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें काफ़ी तरह के चीज़ मिले हुए हैं। अगर आप धुलोगे तो इसे वो हट जाएंगे। ये काफ़ी अच्छे तरह से साफ़ सुथरी आती है। अगर आप चाहो तो इसे न धुल भी सकते हो, वॉश कर सकते हो। मैंने वॉश नहीं किया। तो गाइस इसे मैं डाल दी हूँ इसमें। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और जो मसाले हैं ना उसे भी डाल देते हैं, उसे भी डाल के हम मिक्स कर लेते हैं। तो गाइस मैंने मसाला भी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना। तो गाइस इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम क्या करते हैं ना, इसमें पानी डाल देते हैं, वाटर। तो पानी हम इसमें एक लीटर डालेंगे। तो मेरे पास एक लीटर का एक बॉटल है, तो मैं उसी से जो है ना मेज़र करने के लिए उसी से डाल दे रही हूँ। तो एक बोतल पानी मैंने इसमें अच्छी तरह से डाल दिया।
अब इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद बस हम इसे कुकर को बंद कर लेते हैं। कुकर बंद करके थोड़ी देर गैस पे रहने दें। एक सीटी लग जाएगी, आपकी खीर तै खिचड़ी तैयार है। सॉरी, मैंने खीर कह दिया, खिचड़ी तैयार है। तो गाइस, इसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। कोई भी मसाले, कोई भी सब्जी, कुछ भी ज़रूरत नहीं, बस जो पैकेट में है उसे डालो, पानी डालो और एक सीटी लगाओ और तैयार है आपका खिचड़ी। तो गाइस देखिए कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी काफ़ी टेस्टी है। ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।